नमस्कार साथियों, मैं Bhopal Singh Shaktawat Fino payment bank की तरफ से आप सभी का स्वागत करता हूं। इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे कि किस प्रकार से हमारे Fino Payments Bank के एम्प्लॉयज़ यानी कि CRO या FOS के द्वारा merchant का address verification उनकी दुकान पे या उनकी लोकेशन पे जाके किया जाता है उसके बारे में। बात करते हैं merchant address verification के बारे में। merchant का address verification करने के लिए आपको FOS ID के माध्यम से मित्रा एप्लीकेशन में लॉगिन करना होगा। मित्रा एप्लीकेशन में लॉगिन होने के बाद में सर्च बॉक्स में merchant का अकाउंट नंबर आप टाइप कर सर्च पे क्लिक करेंगे। वहाँ नीचे आपको सर्विस रिक्वेस्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। सर्विस रिक्वेस्ट पे जब आप क्लिक करते हैं तो वहाँ आपको merchant address verification का ऑप्शन देखने को मिलेगा, जिसके माध्यम से आप merchant का वर्किंग एड्रेस को अपडेट कर पाएंगे। merchant के वर्किंग एड्रेस को अपडेट करने के लिए आप करंट लोकेशन पे क्लिक करके भी कर सकते हैं, या आपको जो मैप दिख रहा है उसमें जो एग्जैक्ट लोकेशन दिख रही है उस पर आप क्लिक करके भी उस लोकेशन को सेव कर सकते हैं। तीसरा, आप मैनुअली अपडेट भी कर सकते हैं, यानी कि आप टाइप कर सकते हैं उसका जो भी एड्रेस है उससे भी आप उसकी लोकेशन को सेव कर सकते हैं। ये जो आप अपडेशन कर रहे हैं, ये करने के बाद में आपको उसके जो एड्रेस प्रूफ में जो डॉक्यूमेंट दिया जा रहा है merchant के द्वारा, उसकी जो फ़ोटो है वो फ्रंट साइड से और बैक साइड से दोनों तरफ से आपको कैप्चर करके अपलोड करनी होगी। उसके बाद में आपको merchant के बिहाफ में कुछ क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे, उसके जवाब आपको वहाँ पर देने होंगे। सवालों के जवाब देने के बाद में merchant की लोकेशन पे ही merchant की फ़ोटो ली जाएगी आपके द्वारा। merchant की फ़ोटो कैप्चर करने के बाद में merchant का बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन और उसके रजिस्टर्ड मोबाइल पे प्राप्त ओटीपी आपके द्वारा लेकर दर्ज किया जाएगा, जिससे यह कंफर्म हो सके कि यह सभी कार्य आपके द्वारा जो किए जा रहे हैं वह merchant की सहमति से हो रहे हैं। ये सब होने के बाद में जो आपने रिक्वेस्ट दर्ज की है वर्किंग एड्रेस अपडेट करने के लिए, यह रिक्वेस्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन यूनिट के पास में चली जाती है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन यूनिट के द्वारा उसको एक्सेप्ट या रिजेक्ट करने का एसएमएस आपके यानी कि merchant के मोबाइल पर प्राप्त हो जाएगा। merchant को ये प्राप्त होएगा जिसमें ये लिखा होगा मैसेज में कि आपकी जो वर्किंग address अपडेट करने की जो रिक्वेस्ट हमारे पास आई थी वो एक्सेप्ट कर ली गई है। merchant का वर्किंग एड्रेस अपडेशन करने के लिए आपको मित्रा एप्लीकेशन में FOS पे क्लिक करके आपको यूज़र नेम में अपनी आईडी डालनी होगी। FOS ID डालकर आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो राइट साइड में जो पेज आप अभी देख पा रहे हैं यह पेज आपको देखने को मिलेगा, जहां पर आपको merchant के अकाउंट नंबर टाइप करने होंगे और सर्च पे क्लिक करना होगा। अकाउंट टाइप को सेलेक्ट करते हुए नीचे की तरफ आपको सर्विस रिक्वेस्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, जहां पर आपको क्लिक करना होगा। सर्विस रिक्वेस्ट पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो लेफ्ट साइड में यह ड्रॉप डाउन लिस्ट जो अभी आप देख पा रहे हैं, यह लिस्ट आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पर आपको merchant address verification पे क्लिक करना होगा। merchant address verification पे जब आप क्लिक कर देते हैं तो राइट साइड में जो अभी आप देख पा रहे हैं वह ऑप्शन यानी कि उसके जो एड्रेस पहले से जो दर्ज हो रखे हैं वो एड्रेस आपको देखने को मिलेंगे। उसमें नीचे की तरफ आपको वर्किंग एड्रेस में एडिट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, जहाँ पर आपको एडिट पे क्लिक करना होगा।
एडिट पे क्लिक करते ही यह पेज आपको देखने को मिलता है, जो अभी आप लेफ्ट साइड में देख पा रहे हैं। यहाँ आप सर्च अ प्लेस पे क्लिक करके merchant का जो वर्किंग एड्रेस है वह आप टाइप करेंगे। टाइप करके आप उसका merchant का वर्किंग एड्रेस को अपडेट कर पाएंगे। नेक्स्ट ऑप्शन होता है, आप जो मैप देख पा रहे हैं उस मैप के अंदर आपको merchant की लोकेशन ढूंढनी होगी। ढूंढ के आप उस पर क्लिक करेंगे कि यह लोकेशन है, तो क्लिक करके भी आप उसका जो वर्किंग एड्रेस है उसको अपडेट कर पाएंगे। तीसरा ऑप्शन होता है use current location. Use current location के माध्यम से जो भी करंट लोकेशन होती है वो ऑटोमेटिकली आपको देखने को मिल जाती है, उसका एड्रेस आपको देखने को मिल जाता है। आप प्रोसीड पे क्लिक करके आगे बढ़ सकते हैं। ध्यान दीजिएगा, यूज़ करंट लोकेशन पे जब आप क्लिक करते हैं उस समय कुछ स्पेशल जंक कैरेक्टर्स आपको देखने को मिल जाएंगे एड्रेस के अंदर। तो आपको क्या करना होगा, प्रोसीड पे क्लिक करने से पहले आपको जो स्पेशल कैरेक्टर्स हैं या जंक कैरेक्टर्स हैं वह आपको वहाँ से हटाने होंगे, यानी कि जो एड्रेस में दिख रहे हैं कोई जंक कैरेक्टर्स वो आपको डिलीट करने होंगे। डिलीट करने के बाद ही आप आगे बढ़ेंगे। उसके बाद में आपको जो राइट साइड में अभी जो पेज आप देख पा रहे हैं, इस पेज में आपको जो एड्रेस दिख रहा है वह आपको आपने जो करंट लोकेशन पर क्लिक किया था वह एड्रेस आपको देखने को मिल जाएगा। आपको देखना होगा कि यह एड्रेस वही एड्रेस है जो कि जो एड्रेस प्रूफ के रूप में जो डॉक्यूमेंट merchant के द्वारा दिया जा रहा है, उस एड्रेस प्रूफ में जो डॉक्यूमेंट में एड्रेस लिखा हुआ है वही एड्रेस यहाँ पर होना चाहिए। कहने का मतलब है कि जो merchant जो एड्रेस प्रूफ में जो डॉक्यूमेंट दे रहा है और जो लोकेशन आप टाइप कर रहे हैं या करंट लोकेशन से आप ले रहे हैं, वो दोनों एड्रेस सेम होने चाहिए, तभी आपका merchant वर्किंग एड्रेस अपडेशन की रिक्वेस्ट को सक्सेसफुली अपडेट किया जाएगा। उसके बाद में आपको राइट साइड में आप देख पा रहे हैं एड्रेस प्रूफ के लिए इमेज अपलोड करने का ऑप्शन देखने को मिलेगा, फ्रंट साइड से और बैक साइड से। आप कैप्चर के माध्यम से और गैलरी के माध्यम से उसकी फ़ोटो को कैप्चर कर सकते हैं। उसके बाद में आपको कंफर्म पे क्लिक करना होगा। कंफर्म पे क्लिक करते ही यह पेज आपको देखने को मिलेगा, जिसमें आपको देखने को मिलेगा कि merchant का जो वर्किंग एड्रेस है वो सक्सेसफुली कैप्चर हो चुका है। उसके बाद में आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना होगा। नेक्स्ट पे क्लिक करते ही यहाँ कुछ आपको सवाल देखने को मिल रहे होंगे। इन सवालों के जवाब आप merchant से पूछकर यानी कि उनके बिहाफ में आप जवाब दे सकते हैं। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि ये शॉप जो है उसके मालिक आप खुद हैं या नहीं है, ये शॉप खुद की है या किराए की है। इसमें आपसे पूछा जा रहा है नेचर ऑफ बिजनेस, जिसमें ड्रॉप डाउन लिस्ट में से आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि यह दुकान किस प्रकार की दुकान है, यानी कि किराना की दुकान है, केमिस्ट की दुकान है, हार्डवेयर की दुकान है, इलेक्ट्रॉनिक की दुकान है, या जो भी दुकान है वो आप ड्रॉप डाउन लिस्ट में से सेलेक्ट कर सकते हैं। राइट साइड में आपसे पूछा जा रहा है इस दुकान को चलाते हुए आपको कितना समय हो चुका है, छः महीने से कम या छः महीने से बारह महीना, जो भी अवधि है merchant को दुकान को चलाते हुए उसके ऊपर आपको क्लिक करके नेक्स्ट पे क्लिक करना होगा।
यहाँ आपको merchant की लाइव फ़ोटो लेनी होगी। लाइव फ़ोटो लेते समय ध्यान दीजिएगा, merchant के अलावा फ़ोटो के अंदर कोई अन्य व्यक्ति या वस्तु की फ़ोटो नहीं होनी चाहिए। merchant की शॉप पे केवल merchant होना चाहिए और merchant की ही फ़ोटो दिखनी चाहिए और वह फ़ोटो एकदम क्लियर होनी चाहिए, किसी भी प्रकार से ब्लर नहीं होनी चाहिए, यानी कि धुंधली नहीं दिखनी चाहिए। फ़ोटो में वो merchant क्लियरली दिखना चाहिए, तभी आपकी merchant की working address verification completely successful हो पाएगा। इस पेज में आपके द्वारा जो भी वर्किंग एड्रेस अपडेट किया गया है और जो भी फोटोग्राफ्स अपलोड करी गई हैं, वह सभी डिटेल्स आपको देखने को मिलेगी। तो इस समरी को आप ध्यानपूर्वक पढ़ लें और merchant से वेरीफाई करवा लें कि ये सभी डिटेल्स सही है या नहीं है। उसके बाद में आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। यहाँ merchant को अपना बायोमेट्रिक और ओटीपी ऑथेंटिकेशन देना होगा ताकि यह कंफर्म हो सके कि merchant का जो वर्किंग एड्रेस अपडेशन किया जा रहा है वो उसकी सहमति से हो रहा है। तो यहाँ आप बायोमेट्रिक पे क्लिक करके नेक्स्ट पे जब आप क्लिक करेंगे तो उसका बायोमेट्रिक कैप्चर हो जाएगा। बायोमेट्रिक का कैप्चर करने के बाद में यहाँ पर आपको ओटीपी का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपको ओटीपी पे क्लिक करना होगा। तो merchant के रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी प्राप्त होगा। ओटीपी लेकर आप यहाँ पर दर्ज करेंगे और नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं तो राइट साइड में यह स्क्रीन आपके जो सामने अभी देख पा रहे हैं आप, वह स्क्रीन आपको देखने को मिलेगी, यानी कि आपके द्वारा जो वर्किंग एड्रेस अपडेशन करने की जो एप्लीकेशन थी वह सक्सेसफुली सबमिट हो चुकी है और हमारे Fino Payments Bank की डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन यूनिट के द्वारा ये इसका जब भी एक्सेप्टेंस होगा या रिजेक्शन होगा उसका मैसेज हमारे merchant के रजिस्टर्ड मोबाइल पर प्राप्त हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूं साथियों, इस वीडियो के माध्यम से आपको समझ आ गया होगा कि किस प्रकार से merchant का वर्किंग एड्रेस आप उसकी लोकेशन पे जाके फिनो के मित्रा एप्लीकेशन के माध्यम से अपडेट कर सकते हैं। धन्यवाद।